कि हम लोग इंडिया जाएं और वहाँ पे इंडिया के खाने और इंडिया के कल्चर को देख के आए, किस तरह से वो किस तरह से वो सेलिब्रेट करते हैं और वो कहते हैं ना कि इंडिया से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं।
तुम लोग क्या सोचते हो फॉरेन कंट्रीज के बारे में, कमेंट सेक्शन में बता देना। तुम लोग फॉरेन कंट्री जैसे कि पाकिस्तान होगी उसके बारे में क्या सोचते हो, अमेरिका होगी उनके बारे में क्या सोचते हो। लेकिन ये वीडियो आ रही कि फॉरेनर्स लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं, FOREIGNERS INDIA के बारे में क्या सोचते हैं। This is what foreigner thinks about Indians. Yes, तो देखते हैं इसी चीज पे आज का mix mashup reaction. आपको मेरे साथ देखने में मजा आए तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जो वीडियो लिंक और रिएक्टर्स लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
दोस्तों मैं हूं फैक्ट भाई और दो सौ साल तक राज करने के बावजूद अंग्रेजों को ना हमारे इंडियन करेंसी के विषय पे कुछ पता है।
What is the currency of India called?
No,
Oh God.
No idea.
ना इंडियन पी एम का नाम।
Who's the Prime Minister of India?
No idea.
और ना ही ये पता है कि इंडिया एक देश है या continent.
Which continent? Um,
India is a continent.
और हद तो तब पार हो गई जब हम पे राज करने के बावजूद वहां की टेक्स्ट बुक्स में हिंदू को ही टेररिस्ट कहा गया। पर हर देश यू के की तरह मतलब ही नहीं होता, क्योंकि जहां एक तरफ यू के को हमारी कोई कदर नहीं है, वहीं सऊदी अरेबिया जो सिर्फ हमें ट्रेड के चलते जान पाया, वो आज खुद को हमारा कर्जदार मानता है।
And Indians being one of the biggest part of U A E's workforce have built our roads, have built our towers, have built our homes.
और सिर्फ सऊदी इकलौता नहीं है जो भारत के विषय पर खबर रखता है। साउथ कोरिया में इंडिया के नाम लेते ही लोगों की जुबान पर दो नाम आते हैं, एक बापू और दूसरा बाबा रणछोड़ दास। पर ये तो सिर्फ कुछ नाम है, पूरी पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। और अगर आप इंडिया के बारे में अच्छी और बुरी बातें करने वाले सभी देशों को जानना पहचानना चाहते हैं तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। Number one, Australia. आज से कुछ सालों पहले हर इंडियन की जुबान पर यही लफ्ज हुआ करते थे।
I was worried about my my safety and security, um, and as well as my parents.
Australia में इंडियन पर हो रहे अत्याचार के चलते लोग वहां जाने से भी डरने लगे थे, लेकिन आज दो हज़ार बीस के बाद से वहां सात लाख से ज्यादा इंडियंस रहते हैं। और ऑस्ट्रेलियंस वो इसके बारे में क्या सोचते हैं? Well,
Bye bye. Hello, India.
उन्होंने इंडियंस को अपना लिया है। वेल, उन्हें भले ही ताजमहल से ज्यादा इंडिया के बारे में कुछ पता हो ना हो,
Loves to visit Taj, Taj Mahal. I think that's obviously a big one. That's enough.
लेकिन वो इंडिया विजिट करने और उसे जानने में बहुत इंटरेस्टेड हैं। पर एक चीज जिसके लिए इंडिया को ऑसीज बहुत अच्छे से जानते हैं वो है इंडिया का खाना। वो खाना जिसकी तारीफ करते उनका मुंह नहीं दुखता। खुद ही देख लो।
Potato chops, and mate, they are beautiful. They've got like potato with a bit of curry inside them, and oh mate, they yeah.
Tikka masala. Their food. Oh my God, your food is incredible. Yeah.
और रही बात हमारे हिंदुस्तान और ऑस्ट्रेलिया के रिलेशंस की, तो फैक्ट भाई यही कहेगा कि इंडिया ट्वेंटी ट्वेंटी में ऑस्ट्रेलिया का सेवेंथ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर और सिक्स्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्ट मार्केट रह चुका है। लेकिन सिर्फ ट्रेडिंग ही नहीं, इंडिया ऑस्ट्रेलिया के फॉरेन डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी वेल एस्टेब्लिश्ड हैं। पर इतने सबके बाद ऑस्ट्रेलिया में जाकर बसने वाले लोगों को और वहां पढ़ने जाने वाले स्टूडेंट से फैक्ट भाई यही कहेगा कि जरा दिल बचा के, क्योंकि शायद ऑसीज को इंडियन को ज्यादा ही पसंद आ गए हैं। तभी तो वहां के लड़कों को जितनी इंडियन लड़कियां पसंद हैं उतने ही वहां की लड़कियों को लड़के। नंबर टू, Germany, जय वीरू की जोड़ी के चर्चे आज हैं तो कल नहीं होंगे, पर इंडिया जर्मनी की दोस्ती की बात करें तो वो पाँच सौ सालों से चलती आ रही है और करंट ट्रेड रिलेशंस देख के लगता है ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, क्योंकि हाल में जर्मनी इंडिया का सेवेंथ लार्जेस्ट डायरेक्ट इन्वेस्टर है और उनके इरादे तो यही है कि वो सेवेंथ नंबर से टॉप थ्री में आ जाएं और जर्मन गवर्नमेंट के इस साथ को वहां रह रहे लोग भी फुल सपोर्ट करते हैं, तभी तो वो अपनी तरफ से हो सके उतना इंडिया के विषय में इंटरेस्ट लेते हैं। I mean आप वहाँ किसी को भी पूछ लो कि उनका इंडिया के विषय पर क्या ख्याल है, जवाब में बस आपको दो ही बातें सुनाई देंगी, एक भारतीय खाना और दूसरा यहाँ के ब्लॉकबस्टर बॉलीवुड। और सिर्फ यही नहीं, वहाँ लोगों को इंडिया के कैपिटल से हमारे नेबरिंग कंट्रीज कौन है वो सब भी पता है। आप खुद ही सुन लो ये।
China in the north, all these Stan countries at the left side.
रुको जरा, सबर करो।
China, Sri Lanka, and
Uh-huh. And Pakistan.
हाँ, अब वो अलग बात है कि उन्होंने अपना होमवर्क तो किया है पर शायद पूरा नहीं किया है, क्योंकि जब उनसे इंडियन सिटीज के नाम पूछे गए तब कुछ आ, आ करते रह गए।
Uh, um, uh, mm.
Um, and
कुछ ने सिंगापुर का तो वहीं कुछ ने बांग्लादेश को इंडिया में शामिल कर दिया। Number three, France. India का नाम सुनते ही फ्रांस के लोगों के दिलों में कुछ ऐसी चीजें आती हैं, लेकिन ये सोचने की भूल ना करना बाबू भैया कि इन्हें हमारे बारे में सिर्फ इतना ही पता है। नो नो नो, इन्हें बहुत कुछ पता है, जैसे Indian food India Asian continent का पार्ट है और इंडिया में होली का फेस्टिवल मनाया जाता है। और फैक्ट भाई के हिसाब से फ्रेंच लोगों का इंडिया के बारे में इतना जानना तो जायज है, क्योंकि भले ही फ्रांस चाइना और दूसरे देशों की तरह हमारा पड़ोसी ना हो, लेकिन हमारे ट्रेड रिलेशंस सदियों से चले आ रहे हैं, जिनकी जड़ें आने वाले समय में और ज्यादा गहरी होने वाली हैं। एंड I bet Rafale जैसे लड़ाकू जहाज के परचेज के बाद इंडिया वालों को ये पता ही होगा कि फ्रांस हमारा डिफेंस पार्टनर भी है, जिनसे आने वाले समय में इंडिया ऐसे ही एडवांस आर्म्स की परचेज कर सकता है और अपने रिलेशंस को और मजबूत बना सकता है। पर वो तो जब होगा तब होगा, लेकिन आज भी फ्रांस और इंडिया में कितना प्यार है वो आप फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन के छब्बीस जैन दो हज़ार इक्कीस के इस मैसेज से लगा सकते हो,
Celebrates Republic Day. On this special occasion, I wish all the best to my friend Prime Minister Modi and all Indians.
जिसमें वो पीएम मोदी और पूरे इंडिया को रिपब्लिक डे विशेष के साथ ही कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहने और कोरोना पेंडेमिक से जीतने का संदेश दे रहे हैं। Number four, South Korea. दुनिया के लिए साउथ कोरिया बोले तो बी टी एस, पर साउथ कोरियंस के लिए इंडिया बोले तो गांधी जी। किंतु परंतु मेरे बंधु, जहां गांधी जी को अपने भारत से प्यार था, वहां साउथ कोरियंस को इंडिया से डर लगता है। उनका इंडिया को लेकर यह ख्याल है कि इंडिया एक स्कैरी कंट्री है जहां वो नहीं जाना चाहेंगे। हालांकि बी टी एस के इस देश में कुछ ब्रेव सोल्स भी रहते हैं जो इंडिया के स्कैरी ना होने से नहीं डरते और इंडिया विजिट करना चाहते हैं, जो करने की इन्हें बहुत ज्यादा जरूरत भी है, क्योंकि बॉलीवुड, यस बॉलीवुड जो हर साल डेढ़ हजार से दो हजार मूवीज प्रोड्यूस करता है, उसमें से कोरियंस ने शायद एक ही पिक्चर देखी है, नो डाउट थ्री इडियट्स। बहुत ही बेहतरीन मूवी थी, लेकिन आई बेट हम कोरियंस को ऑल is well के अलावा और भी बहुत कुछ सिखा सकते हैं, राइट। लेकिन एक चीज जो हमें साउथ कोरिया से सीखने की जरूरत है वो है अपने रिसोर्सेज को पहचानना और उसका सही इस्तेमाल करना, जो करने की वजह से ही इंडिया के सैंतालीस में आजाद होने और साउथ कोरिया के पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ अड़तालीस में स्टैब्लिश होने के बावजूद आज साउथ कोरिया एक डेवलप्ड नेशन है, एक विकसित देश है। वहीं इंडिया को डेवलप्ड नेशन बनने के लिए अब भी कई पड़ाव पार करने बाकी हैं। Number five, Japan. बारह पॉइंट पाँच आठ करोड़ पॉपुलेशन वाले देश में सिर्फ दो हज़ार सिख रहते हैं, पर उसके बावजूद वहाँ किसी को भी पूछ लो इंडिया की इमेज क्या है, वो पगड़ी ही बोलेंगे। और पगड़ी के अलावा अगर भारत के विषय में उन्हें और कुछ पता है तो वो है करी और दूसरा स्पाइसेस। और शायद यही स्पाइसेस और करी वो वजह है वहाँ के हर तीसरे जापानी को चिकन मसाला और गार्लिक नान काफी भाता है। पर ना ऐसा भी नहीं है कि जापान में इंडिया सिर्फ खाने के लिए ही प्रसिद्ध है। वहाँ के लोगों ने भारतीय नृत्य को काफी जाना और चाहा है, और जानेगा भी क्यों नहीं। आफ्टर ऑल जापान और इंडिया की दोस्ती चौदह सौ साल पुरानी है। यस, जापान इंडिया का सबसे पुराना दोस्त है और इस दोस्ती में आज तक कोई नोकझोंक नहीं हुई है। बात चाहे इकोनॉमिक और कमर्शियल की हो, पॉलिटिकल रिलेशंस की हो या चाहे science and technology and cultural cooperation की, हमने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया है और हमारी सोच हर जगह मिली है, सिवाय एक जगह। अब चाहे वरुण धवन इंडिया में फेमस हो या ना हो, यहाँ भले ही उसकी कोई हाइप ना हो, पर जापान में तो सबने वरुण को ही अपना प्यार दिया है। I mean वहाँ लोगों ने मिस्टर परफेक्शनिस्ट और ग्रीक गॉड को छोड़ वरुण को चुना है और बेचारे भाई तो भारत में भी सिंगल रहे और जापान में भी। Number six, Russia.
С удовольствием съездила в Индию посмотреть. А так я их не встречала, но в Индии я бы хотела побывать и...
Ну, ну слетал бы пару раз, да, но больше мне хочется в индийские горы.
नहीं जानते ना ये कौन है? वेल, ये है रशिया की वो देवियां और सज्जन जो इंडिया को जानते हैं और इंडिया आना भी चाहते हैं। और सिर्फ यही नहीं, बाकी रशियंस को भी इंडिया के बारे में बहुत कुछ पता है। जैसे उनके मुताबिक इंडिया का हिस्ट्री और कल्चर रिच रहा है। हमारे देश में बहुत से क्लैंस और रीजन्स होने के बावजूद हम एक दूसरे के साथ बहुत फ्रेंडली रहते हैं।
Интересна она тем, что она многонациональная и
हम हमारे भगवान में पूरी श्रद्धा रखते हैं।
Рассказывают про Индию такое, что они чуть, чуть ли не святым духом там.
और लास्टली हमारा बॉलीवुड, उसने रशियंस का भी दिल जीता हुआ है।
India film, it's perfect.
अब फैक्ट भाई इनकी बातों पर क्या ही गए, क्योंकि इनकी सारी ही बातें हंड्रेड परसेंट सही है, है कि नहीं? पर एक तरफ जहां वो हमें समझते हैं, इंडिया विजिट करना चाहते हैं, वहीं कुछ लोगों का इसे लेकर बड़ा कंसर्न भी है। जैसे ये महिला जो इंडिया के अनहाइजीनिक होने के चलते अपने बच्चों के साथ इंडिया में ट्रैवल नहीं करने की बात कह रही है।
Очень много по телевидению показывают
क्योंकि वो उनके हेल्थ को लेकर कंसर्न है। और इस महिला के मुताबिक ऐसे कई और रशियंस भी हैं और हम इन्हें ब्लेम भी नहीं कर सकते। स्वच्छ भारत अभियान चल तो रहा है, पर पूरे इंडिया के स्वच्छ होने में अभी थोड़ा समय बाकी है, लेकिन जितना भी टाइम लग जाए इंडिया एक दिन इस अभियान में कामयाब जरूर होगा। Number seven, U K. दो सौ सालों तक इन अंग्रेजों ने भारत पे राज किया और उसके बावजूद आज वहाँ के लोगों को ये तक नहीं पता कि भारत एक देश है या कॉन्टिनेंट। और बस इतना ही नहीं, वहाँ रह रहे अंग्रेजों को ये तक नहीं पता कि इंडियन करेंसी को रुपीस कहते हैं।
No idea.
और ना ही वहाँ कोई भारतीय पी एम को जानता है।
I have no idea.
ना जानो तो ना जानो, पर मोदी को मुगल कौन बोलता है बहन?
मुगल।
I mean थोड़ी तो कर लो। मिस्टर मोदी, आपकी क्वीन की सेहत के लिए स्पेशली दार्जिलिंग से चाय पत्ती, जे एंड के से ऑर्गेनिक हनी और वाराणसी से वहाँ की स्पेशल टेंचोई स्टोल्स लाए थे। पर इन सब के बावजूद वहाँ के लोग हमें कभी नहीं जान पाएंगे। पता है क्यों? वेल, उन्होंने भले ही हम पे दो सौ साल राज किया हो और हमारी हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स उनकी कहानियों से भरी पड़ी हो, पर उसके बावजूद यू के के टेक्स्ट बुक्स में इंडियन कॉलोनियल का कुछ मेंशन ही नहीं है। इनफैक्ट उनके टेक्स्ट में तो हिंदूज को टेररिस्ट माना गया है। वजह बस एक, जब British prime minister Winston Churchill ने मिलियंस ऑफ लोगों को भुखमरी की वजह से मार दिया, तब इंडियंस ने आवाज उठाई। जब डायर ने जलियांवाला मैसेकर में हजारों की जान ले ली, तब हमने डायर को गोली से भून दिया। और वैसे ही एक एक कर हमने हर चीज का जवाब दिया और उन्हें यहाँ से भगा दिया। बस इसीलिए हम हक की लड़ाई नहीं बल्कि उन्हें आतंक करते नजर आए। Hence we are terrorist according to their text books. पर कागज के पन्नों में जो भी लिखा हो, सोशल मीडिया और डिजिटलाइजेशन के चलते पूरी दुनिया और हर एक देश किसी खुली किताब की तरह है। और जिन जिन लोगों ने इंडिया के बारे में जाना है उनका तो यही कहना है कि ईस्ट हो या west, India is the best. लेकिन आपका क्या मानना है, क्या इस तरह किताबों में इंडिया को गलत ठहराना सही है? अपनी राय मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में।
मतलब एक अलग ही लेवल है उनका। और वो भी इंडियंस आमिर खान और थ्री इडियट्स इनको जानते हैं कि अ, मतलब बॉलीवुड को तो मेरे ख्याल से दुनिया में हर कोई जानता होगा बॉलीवुड।
यार थ्री इडियट्स का इसलिए उनके लिए ज़्यादा कुछ जिक्र है, या तो उन्होंने मूवी इस तरह की बनाई है या कुछ इस तरह का सिस्टम है। थ्री इडियट्स से ना उन, उनका कोई कनेक्शन है।
बड़ा चाइना है, फिर ऐसे ऐसे कंट्री, और पाकिस्तान का कौन सा नंबर है, कितने नीचे नंबर हैं, कौन सा, जैसे अमेरिका का फलां प्रेसिडेंट है, चाइना का फलां है, तो इतना तो पता होना चाहिए। अब इनको ये नहीं पता है कि इसका कैपिटल क्या है इंडिया का, कम से कम कैपिटल का पता होना चाहिए। ब्रिटिश यार दूसरे लोगों को तो छोड़ो ना।
चलो तो हाँ, ब्रिटिश को।
सबसे पहली बात और बड़ी बात, किसी एक दो पर्सन के ओपिनियन से पूरी कंट्री को जज नहीं किया जा सकता है। तो यहाँ ये करेक्ट करने की ज़रूरत है। अब किसी को नहीं पता है तो कि फलाने देश की क्या राजधानी, इसका मतलब नहीं है वो पूरी कंट्री को ही नहीं पता होगा। तो ठीक है, अच्छी वीडियो थी, एक थी एक नॉर्मल वे में बनाई गई थी तो ताकि हमें कुछ लोगों की सोच जानने को मिले। तो ये थी आज की हमारी mix mashup reaction. आपको मेरे सेशन देखने में मजा आए तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर। मिलते हैं दूसरी वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.